मतलब तो क्या कांग्रेस में गांधी वर्सेस गहलोत हो चुका है? समझिएगा, ये पायलट वर्सेस गहलोत नहीं है। दरअसल पायलट बहाना है, परिवार निशाना है। ये गांधी वर्सेस गहलोत, क्योंकि कांग्रेस के कुछ नेता तो यहाँ तक कह रहे हैं कि भाई आज तक गांधी परिवार का इतना अपमान तो bjp ने नहीं किया, सोनिया गांधी का इतना अपमान तो bjp ने नहीं किया जितना अशोक गहलोत ने किया। इस बगावत की पूरी स्क्रिप्ट में पायलट बहाना है और गांधी परिवार असल निशाना है। और क्या कांग्रेस में लोकतंत्र को दिखाने के लिए जो पायलट प्रोजेक्ट बनाया गया था, लोकतंत्र दिखाने के लिए, आंतरिक लोकतंत्र दिखाने के लिए जो पायलट प्रोजेक्ट बनाया गया था ना कि ये भी चुनाव लड़ेंगे, ये भी चुनाव लड़ेंगे, वो फेल हो चुका है। पायलट प्रोजेक्ट फेल होगा क्या? और क्या राहुल गांधी जो भारत जोड़ो यात्रा निकाल रहे हैं उसका रिवर्स इफेक्ट उनकी पार्टी पर हो रहा है ना? देखिए इस चीज को समझिएगा, कहां से शुरुआत हुई थी, याद करिए ना कि भारत जोड़ो, क्या भारत जोड़ो से पहले कांग्रेस जोड़ो यात्रा शुरू होनी चाहिए क्या? याद करिए, आपको कुछ आंकड़े दिखाते हैं। जब भारत जोड़ो यात्रा का ऐलान हुआ तो गुलाम नबी आजाद कांग्रेस से आजाद हो गए। शुरुआत हुई थी, जब यात्रा की घोषणा हुई थी तो गुलाम नबी आजाद कांग्रेस पार्टी से आजाद हो गए। फिर कश्मीर कांग्रेस के नेताओं ने पार्टी छोड़ दी। यात्रा का आठवां दिन आया, यात्रा धीरे धीरे आगे बढ़ी तो ऊपर देखिए गोवा कांग्रेस के आठ विधायकों ने पार्टी को टाटा बाय बाय कर दिया। भारत जोड़ो यात्रा थोड़ा और आगे बढ़ी, अब यात्रा उन्नीसवें दिन पहुंची है तो rajasthan में बगावत हो गई है, इस्तीफे हो गए हैं। अभी यात्रा का उन्नीसवां दिन है, अभी तो शायद 131 दिन बाकी है, तो 131 दिन बाद कांग्रेस का क्या होगा? मतलब सोचिए, शुरू हुई थी यात्रा तो गुलाम नबी आजाद आजाद हो गए थे, ऊपर फिर आगे बढ़ी थी, यात्रा का आठवां दिन था तो गोवा कांग्रेस के आठ विधायक छोड़कर चले गए थे। अभी उन्नीसवां दिन है तो rajasthan में बगावत हो गई है, और अब ये आगे अभी डेढ़ सौ दिन चलनी है यात्रा, तो वो अभी तो ये मतलब भारत जोड़ो यात्रा ये क्या bjp ने स्पॉन्सर करी है क्या? क्योंकि देखिए भारत जोड़ो यात्रा के इफेक्ट देखिए आप आसपास। सवाल यह भी है कि जो गहलोत जिंदगी भर कस्में खाते रहे कि वो परिवार के वफादार हैं, समझिएगा, जो अशोक गहलोत हमेशा से ये कहते रहे कि पार्टी का आदेश सर्वोपरि है, वो क्या मतलब पहले ही एग्जाम में फेल हो गए क्या? मतलब ये तो कहा जा रहा है कि भरोसा किया अशोक गहलोत पर और उन्होंने, उनके विधायकों ने इस्तीफा दे दिया। परिवार का पायलट प्रोजेक्ट क्या फेल हो गया? अब क्या गांधी वर्सेस गहलोत? अच्छा, मेरे साथ एक खास मेहमान है, मेरे साथ सुनील सुनील जाखड़ जी, और अभी मेरे साथ फिलहाल सुनील जाखड़ भी हैं, लेकिन मेरे साथ अश्विनी कुमार, कांग्रेस के बड़े नेता रहे, देश के कानून मंत्री रहे, अश्विनी कुमार जी मेरे साथ इस वक्त लाइव हैं। सर बहुत बहुत धन्यवाद। और सुनील जाखड़ भी आपको नजर आ रहे हैं। आप दोनों ने सर समय निकाला, लेकिन पहले मैं अश्विनी जी आपसे ही शुरू करूंगा। आपने समय निकाला, बहुत बहुत धन्यवाद अश्विनी कुमार जी। मेरा पहला सवाल यही, जो हो रहा है कांग्रेस के अंदर, उस पर पहली आपकी प्रतिक्रिया, आपको क्या लगता है क्या हो रहा है? ये जो गहलोत वर्सेस गांधी है या पायलट वर्सेस गहलोत है, क्या हो रहा है सर, आपकी प्रतिक्रिया? अश्विनी कुमार।
देख, जो जो भी है बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है कांग्रेस पार्टी के लिए। जैसे पंजाब में कांग्रेस ने अपनी सरकार गंवाई, उसी तरह rajasthan में अब सरकार को खतरा सा पैदा हो रहा है। पर दो बातें साफ हैं मेरी राय में कि इस बार इस दौर में अब sachinpilot वहां के मुख्यमंत्री नहीं बन सकते, क्योंकि विधायक दल में बहुमत, पूर्ण बहुमत Ashok Gehlot के पास है और Ashok Gehlot मुख्यमंत्री पद का छोड़, को छोड़ने के लिए आज राजी नहीं है। दूसरी बात यह भी साफ है कि जिस तरह का विश्वास अशोक जी में कांग्रेस की लीडरशिप का था, अब शायद वो नहीं रहेगा। और इस स्थिति में क्या वो कांग्रेस अध्यक्ष पद के लिए चुनाव लड़ेंगे और लड़के जीतेंगे, इस पर भी प्रश्न चिन्ह है। पर हो सकता है कि वो चुनाव लड़ें और जीत भी जाएं, मगर किसी भी हालत में, किसी भी स्थिति में rajasthan की आज की राजनीति में Ashok Gehlot के वर्चस्व को सचिन या कांग्रेस आला कमान चुनौती नहीं दे सकते, यह मेरा मानना है। मगर दुख की बात यह है, बहुत विडंबना है कि जिस व्यक्ति को कांग्रेस पार्टी, और कांग्रेस पार्टी में आज भी बहुत सूझवान नेता हैं, सोनिया गांधी बहुत सूझवान नेता हैं, जिसको शीर्ष पद पर बिठाने की बात चल रही थी, उसी के स्टेट में उनके घोर पॉलिटिकल प्रतिद्वंदी को अगर चीफ मिनिस्टर बनाने की प्रक्रिया शुरू करनी थी तो इसका नतीजा तो साफ था। ये तो किसी भी कीमत पर Ashok Gehlot नहीं होने देंगे। ये आज से हमें मालूम नहीं है, पहले से मालूम था। पता नहीं कहाँ चूक हुई, कहाँ गलती हुई, पर ये सारी प्रक्रिया में मैं समझता हूँ कांग्रेस आला कमान को बहुत बड़ा झटका लगा है। मॉरल और पॉलिटिकल अथॉरिटी भी लीडरशिप की कम हुई है और कांग्रेस पार्टी को rajasthan में बहुत नुकसान होने वाला है।
क्या अब भी कांग्रेस पार्टी Ashok Gehlot को इतना कुछ होने के बाद अध्यक्ष बनाएगी या परिवार चाहेगा कि अध्यक्ष बने Ashok Gehlot, जिन्होंने एक तरीके से अथॉरिटी को ही ओपन चैलेंज दिया, परिवार को, आला कमान को?
मैंने अपनी टिप्पणी में इस, इस, इसका संकेत दिया था। हो सकता है कि Ashok Gehlot को वो सपोर्ट अब ना हो कांग्रेस आला कमान की जो आज तक उनके साथ थी, और मैं समझता हूं इसमें कोई बड़ी बात भी नहीं होगी, क्योंकि अगर ये समझा जाए दिल्ली में कि Ashok Gehlot की मर्जी के बगैर एमएलए बागी नहीं हो सकते थे, तो किसी भी कीमत पर उस तरह का विश्वास अब कांग्रेस की लीडरशिप उनमें नहीं रखेगी जो एक समय में था। पर ये सब चीजें मैं समझता हूं कि अशोक जी ने सोची होंगी, वो बड़े गुड़े हुए नेता हैं, उनका ये बहु ये मत शुरू से रहा है और इस पर वो अडिग रहे हैं कि मैं rajasthan की सेवा करना चाहता हूं, मैं rajasthan की राजनीति से अभी विमुख नहीं होना चाहता। और ये बात के स्पष्टीकरण बानवे से ज़्यादा कांग्रेस पार्टी के विधायकों ने करी है। तो मैं नहीं समझता कि किसी भी कीमत पर आज की स्थिति में बानवे से अधिक कांग्रेस विधायकों की मर्जी के खिलाफ किसी और आदमी को वहां का मुख्यमंत्री बनाया जा सकता है।
ये कहा जा रहा है कि अशोक गहलोत ने बैक स्टैबिंग की, ब्लैकमेलिंग की, धोखा दिया, उन पर भरोसा जाहिर किया आला कमान ने, परिवार ने उनको अध्यक्ष के लिए चुना और उसके बाद उन्होंने ये किया।
देखिए, अंग्रेजी में कहावत है, you stand where you sit. ये किसके नज़रिए से सो, सोचा जा रहा है उस पर डिपेंड करेगा कि किसने किसको धोखा दिया। अशोक गहलोत अपनी तरफ से ये बहस कर सकते हैं कि मैं सारी ज़िंदगी लॉयल रहा, मैंने जो आला कमान ने कहा अपने पचास साल से ज़्यादा के जीवन में वो किया। उन्होंने कहा कि कांग्रेस पद का अध्यक्ष का चुनाव लड़ो, जो मैं नहीं लड़ना चाहता था, मैं मैं फिर भी लड़ने को राज़ी हो गया। पर उन्होंने मेरे घोर प्रतिद्वंदी को मेरे बैकयार्ड में, मेरी स्टेट में मुझे पॉलिटिकली ख़त्म करने के लिए खड़ा कर दिया, तो गलती मेरी है या उनकी है? आला कमान ये कह सकते हैं कि अशोक गहलोत जो भी हैं हमारी सपोर्ट से हैं, और अगर आज हमने उनसे एक बात मांगी तो उनको हमारी बात माननी चाहिए थी। अब ये तो आपस की बात है, इस पर मैं क्या टिप्पणी कर सकता हूँ, पर दोनों दोनों बातें अपनी जगह ठीक हैं, मगर कांग्रेस पार्टी का इसमें बहुत नुकसान होना है। और मैं चाहे अब कांग्रेस पार्टी में नहीं हूँ, पर मुझे दुख होता है जब मेरी पुरानी पार्टी का नुकसान हो, और ये नुकसान कांग्रेस पार्टी का होना निश्चित है।
ओवरऑल क्या मैनेज ठीक से नहीं हो पाया, रिस्पॉन्सिबल कौन इन तमाम चीज़ों के लिए? क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि डर नहीं था इस चीज़ का, ये तो होना था। मतलब अभी कि, ये किसी ने एक ट्वीट करा कि अगर आप विराट कोहली को कहेंगे कि इंडियन क्रिकेट टीम छोड़कर जिम्बाब्वे टीम।